रिश्ता नया रब्बा दिल छू रहा है।
क्या आलिया की तरह ही शादी से पहले से ही pregnant थी kiara advani? हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीप्ति और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा news channel fourth eye cinema. जैसा कि आप सब जानते हैं कि kiara advani और sidharth malhotra शादी के बंधन में बन चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा खुश भी हैं। पिछले साल एक्ट्रेस आलिया भट्ट ने भी रणबीर कपूर से शादी की और तुरंत वो pregnant भी हो गई, जिसकी वजह से उन्हें खूब ट्रोल भी होना पड़ा। देखा जाए तो आलिया और रणबीर कपूर बड़े ही जल्दी में शादी किए और kiara और सिद्धार्थ ने काफ़ी ग्रैंड शादी की। वहीं आलिया की शादी में बहुत करीबी लोगों को ही इनविटेशन गया था। शादी के बाद आलिया और रणवीर की जल्दी वाली शादी के पीछे का राज पता चला कि आलिया शादी से पहले ही pregnant हो गई थी। इसलिए अब कोई भी एक्टर एक्ट्रेस शादी के बंधन में बनते हैं तो तुरंत बाद उनकी प्रेगनेंसी की अफवाहें उड़ने लगती हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि kiara और सिद्धार्थ ने शादी की, कपल की ये ग्रैंड वेडिंग चर्चा में रही। इसी दौरान की फोटो सोशल मीडिया पर viral हुई। इसके अलावा शादी के बाद कपल का वीडियो भी सामने आया, जिसमें शादी के बाद पहली बार kiara advani मांग में सिंदूर लगाए नजर आई। जहां एक तरफ लोग उनके लुक की तारीफ करते नहीं थक रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ लोगों को एक्ट्रेस के pregnant होने का शक भी हो गया। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि ये शक आखिर क्यों हुआ। एक वीडियो में kiara और सिद्धार्थ कार से निकल रहे हैं और मीडिया को एड्रेस कर रहे हैं। इसी दौरान kiara की बॉडी लैंग्वेज को कुछ लोगों ने नोटिस किया और उनकी तुलना सीधे आलिया भट्ट से कर डाली। लोगों को इस बात पर डाउट हो रहा है कि आखिर kiara advani बार-बार स्कार्फ से अपनी टमी को क्यों छुपा रही हैं। कई सारे फैंस ने इस पर रिएक्ट किया है। लोगों का ऐसा मानना है कि आलिया की तरह ही kiara भी शादी से पहले ही pregnant हो गई हैं। एक शख्स ने कहा, kiara pregnant है, लिख कर ले लो। इसके अलावा एक शख्स ने लिखा, क्यों सारे समय kiara स्कार्फ लगाए हुए हैं और अपने टमी को ढक रही हैं। खैर जो भी है, कपल को ढेर सारी बधाई। एक दूसरे शख्स ने लिखा, आलिया भट्ट की तरह ही kiara भी जल्द pregnant होंगी। इसके अलावा एक और शख्स ने शक जताते हुए कहा, जिस तरह से kiara अपने पेट को ढक रही हैं, मुझे तो शक हो रहा है। वेल गाइस, ऐसा होता है कि हम कभी-कभी ड्रेस से कंफर्टेबल नहीं होते तो हम उसे छुपाने की कोशिश करते हैं। kiara के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ, वो pregnant नहीं है। वेल गाइस, आलिया रणबीर और kiara सिद्धार्थ दोनों बॉलीवुड जोड़ियों में से आपकी फेवरेट जोड़ी कौन सी है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
रिश्ता नया रब्बा दिल छू रहा है।